हाई आपके साथ मैं हूँ सुर्भी शर्मा इंडिया टीवी यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं मुंबई में भी पेट्रोल और डीजल के दाम में आग लगी हुई है मुंबई में पेट्रोल करीब 100 रुपे प्रति लीटर पहुंच गिया लॉक्डाउन की वज़े से मुंबई के लोग पहले ही परेशान हैं उस पर से बढ़ती हुई मेंगाई ने उनका हाल और बुरा कर दिया है मुंबई में तेल की कीमतों में आग लगी हुई है 30 लीटर पेट्रोल का आकड़ा संचुरी पार करने वाला है और इस वक्त हमें मुंबई के अंधेरी स्थित एक पेट्रोल पम के बाहर और यहां पर देखिए आज पेट्रोल की कीमते कितनी है 99.98 पैसे यानि 99 रुपए 98 पैसे आज की कीमत है महस्त दो पैसे बचे हुए है और यह जो आकड़ा है वो सो को छू जाएगा और इसी वज़े से जो मुंबई के रहे वो काफी जादा परिशान है लॉकडाउन की वज़े से पहले ही कमाई नहीं और ऐसे में अब जब पैट्रोल की कीमते 100 तक पहुच रही है तो लोग परिशाने सीधे सुनी से बात करके जाने की कोशिश करते हैं लगभग 100 रुपए हो गया किस तरह से आप तो परवट रहे हैं जरा भी नहीं परवट रहे हैं अलक खराब है जहां पांसो गडालता है आप सो दो सो गडालके चल रहा हूँ बता रही है पात सो रुपए के लगभग पेट्रोल डालते थे लेकिन आप जो है सो या दो सो रुपए की पेट्रोल डालते आप मुझे बताईए आपकी ग्रहस्ती पर कितना असर हुआ है जिस तरह से पेट्रोल की कीमत लगभग 100 रुपए के पास पहुच गया है असर बोलेगा तो भी कैसा बोले असर वो गया अभी पार गया तो क्या करने के अपड़े गए ना सो रुपए और फिटी हो बोजेट मिनी इसका घर चलाना बेहत इन्हें मुश्किल हो गया असर आप बताईए सो रुपए कीमत हो गए आपके बजट पर कितना असर हो रहा इस को गए पार पेट्रोल मतलब यह रवा हम लोग की दो लगी गई ना पूल यह मुंबई करें जिनका कहना है कि कमाई नहीं है ऐसे में जब पेट्रोल की कीमते इतनी ज्यादा होंगी तब घर कैसे चलेंगे सर आप बताईए आपके यहां पर कितना असर हुआ है इसकी कीमते हो गई हैं लॉकडाउन हैं मुश्किल है घर चलाना आप पर कितना असर हुआ आपके बजट पर कितना असर हुआ है पूरा ही असर हो रहा है काम दंदेगा भी वाट लगा के रगा है और कॉमपनी में भी 40 तक तो काम बचा है इसमें से 40 तक आप लोग काम पे आ रहे जो काम पे आ रहे हैं वो काम पे आरे बाकी घर पर ही बेढ़े हैं आप मैंजे सर बताईए आप पहले कितना पेट्रोल लेते थे जब कीमते कम थी और आप कितना ले रहे हैं जब सौर पे पहले लेते थे सर उतना अभी भी लेते हैं सब चीज की कीमते बढ़ गई पेट्र पानियों को समझे क्योंकि जिस तरह से अगर कीमते बढ़ती रहेंगी लोगडाउन खत्म नहीं हुआ है अब भी लोगडाउन चल रहा है कब लोगडाउन हटे गई यह पता नहीं है और फिलाल एक ब्रेक ब्रेक बाद आपको दिखाएंगे सुक्मा में सुरक्षाबलों ने कैसे नाकाम की नकसलियों की IED वाली साजिश